नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि terabet cream का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, terabet cream को कैसे लगाना चाहिए और terabet cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि terabet cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। terabet cream एक स्टेरॉयड दवा है। terabet cream त्वचा में जलन, खुजली, सूजन और त्वचा में रेडनेस को ठीक करती है। terabet cream का उपयोग बहुत प्रकार के त्वचा रोगों में किया जाता है, जैसे त्वचा पर कोई एलर्जी होने पर, डर्मेटाइटिस होने पर, सोराइसिस होने पर और एक्जिमा होने पर terabet cream का उपयोग किया जाता है। डर्मेटाइटिस, सोराइसिस और एक्जिमा होने पर त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली, त्वचा का सूखी पपड़ी बनकर उतरना और त्वचा में सूजन व त्वचा में रेडनेस होना आदि लक्षण डर्मेटाइटिस, सोराइसिस और एक्जिमा होने पर हो सकते हैं। terabet cream केवल त्वचा की सूजन, जलन, खुजली और रेडनेस को ठीक करती है। terabet cream किसी बीमारी को जड़ से खत्म नहीं करती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि terabet cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर terabet cream को दिन में 2 बार सुबह व शाम को लगाने की सलाह देते हैं। terabet cream को डॉक्टर 2 सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं। terabet cream को प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगाना चाहिए और terabet cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। terabet cream की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको terabet cream को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि terabet cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में terabet cream की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में terabet cream की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली और त्वचा में सूखापन हो सकता है। ज्यादा लंबे समय तक यानी कई महीनों तक या बार बार terabet cream को लगाने से त्वचा का पतला होना, त्वचा का फटना, त्वचा में दरारें पड़ना और त्वचा का लाल होना आदि साइड इफेक्ट्स terabet cream की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि terabet cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। terabet cream को चेहरे पर और प्राइवेट पार्ट्स के आसपास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है।
इसलिए terabet cream को चेहरे पर और प्राइवेट पार्ट्स के आसपास नहीं लगाना चाहिए। terabet cream को लगातार चार सप्ताह से अधिक लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि लंबे समय तक लगातार terabet cream का उपयोग करने की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है। terabet cream को लगाने के बाद कम से कम एक घंटे तक किसी अन्य दूसरी दवा या क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए terabet cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए terabet cream का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को terabet cream को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका terabet cream से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।